करेरा थाना अंतर्गत टीला रोड पर कल रात 10-11 बजे के आसपास मजदूरी का कार्य करके दो मजदूर अपने घर वापस जा रहे थे। तभी तेज आंधी चलने लगी। इस वजह से ये लोग सड़क किनारे रुक गए। इतने में करेरा की ओर से आ रही स्विफ्ट कार ने टक्कर मार दी, जिससे दोनों मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई। जानकारी के अनुसार मृतक मजदूर रामप्रकाश पुत्र बारेलाल लोधी निवासी टीला उम्र सैंतीस साल और बलराम पुत्र देवीलाल लोधी उम्र बयालीस साल करेरा के वार्ड क्रमांक सात स्थित डेनिडा कॉलोनी पर चल रहे निर्माण कार्य का काम पूर्ण करके अपने घर ग्राम टीला जा रहे थे। तभी रात करीब 10-11 बजे तेज आंधी के कारण रोड किनारे खड़े हुए थे। तभी तेज रफ्तार में आ रही स्विफ्ट कार ने उन्हें जोरदार टक्कर मार दी। इससे मौके पर ही दोनों व्यक्तियों की मौत हो गई। कार क्षतिग्रस्त होने के कारण चालक मौके पर छोड़कर भाग गया। कार ने थोड़ी दूर पर पहले सड़क पर जा रही एक महिला को टक्कर मारी, जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गई। वहां से भागते वक्त चालक के द्वारा कार की लाइट बंद कर ली गई थी। इस वजह से सड़क किनारे खड़े लोग इससे नजर नहीं आए और इतना बड़ा हादसा घटित हो गया। मृतकों के पारिवारिक जन उन्हें तत्काल झांसी ले गए। यहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत बताया। सुबह मृतकों के घर वालों ने थाना करेरा आकर रिपोर्ट दर्ज कराई। करेरा पुलिस ने मामला दर्ज कर कार को जब्त कर लिया है और मृतकों का पोस्टमार्टम कराया जा रहा है।